हेलो गाइस, कैसे हो आप? तो आज मैं बना रही हूँ मस, मटर मशरूम। ये है मटर, ये फ्रोजन मटर है और ये है अदरक लहसुन का पेस्ट, दो चम्मच ये हैं बड़े तीन प्याज, ये हैं छोटे मीडियम साइज़ के दो टमाटर, ये हैं पनीर। एक कटोरी मैंने पनीर भी लिया है क्योंकि मेरी मोना, सोना को पनीर बहुत पसंद है तो मैंने कहा इसमें थोड़ा सा पनीर ऐड कर लेती हूँ, जिस वजह से वो भी खा लेगी। ये है मशरूम। चलो अब मैं बनाती हूँ और आपको दिखाती हूँ। तेल। जैसे आपको मैंने लास्ट वीडियो में भी दिखाया था कि हम सिर्फ़ सरसों का तेल खाते हैं तो अब जब ये तेल गर्म हो जाएगा फिर इसमें आगे की प्रोसीजर दिखाती हूँ मैं आपको। ये तेल गर्म हो गया है, इसमें डाला मैंने जीरा। ये जब तक चटकेगा तब तक
इसको चटका देते हैं।
इसमें हल्का सा नमक डाल दिया क्योंकि जो वो सरसों के तेल की स्मेल होती है वो चले जाती है।
समय
ये डाला एक चुटकी हींग। सर्दियों में हींग खानी चाहिए। ये डाला प्याज। वैसे अदरक लहसुन का पेस्ट आप पहले भी डाल सकते हैं, पर हम एकदम पहले, सबसे पहले अदरक लहसुन का पेस्ट डालते हैं तो उसके छींटे आते हैं बहुत ज़्यादा। फिर उससे बहुत ज़्यादा काम बढ़ जाता है, एक तो गैस भी साफ़ करो, फिर प्याज, अदरक, लहसुन का पेस्ट जब तक थोड़ा ब्राउन हो जाता है तब तक हम गैस की फ्लेम लो कर देंगे और इसे लो फ्लेम में पकने देंगे। जितना मसाला अच्छा पकेगा उतना ही टेस्ट आएगा। ये प्याज ब्राउन हो गए हैं और अभी यही सब्ज़ी मैं इनको बनाने के लिए बोलती तो ये एक प्लेट में मशरूम काटते, उसके बाद ये मटर धो के डालते, फिर ये प्याज काटते, ये टमाटर काटते, ये लहसुन अदरक का पेस्ट भी उसी थाली में डाल देते और फिर तेल डालते, जीरा डालते और डाल देते। इनका खाना बनाने का तरीका ये है।
टेस्ट आता है?
मतलब इनसे कोई भी सब्ज़ी बोलो तुम नॉन वेज से हर चीज़ ये ऐसे ही बनाते हैं। इनको कोई भी सब्ज़ी बोलो, ये सब सब्ज़ी ऐसे ही बनाते हैं।
अब डाला टमाटर।
मैं बनाता हूँ खड़ा साग खड़ा साग बोलते हैं।
ये डाला एक हाफ़ चम्मच नमक, हल्दी, अपने टेस्ट के हिसाब से मसाले, ये धनिया पाउडर, ये है कुटी हुई लाल मिर्च। हम लोग कुटी हुई लाल मिर्च का ही यूज़ करते हैं।
हाँ पाउडर नहीं है।
और ये है जीरा पाउडर। अब जब तक इस मसाले से तेल पक, साइड हो जाता है और ये टमाटर गल जाते हैं, तब तक हम इसमें ढक्कन रख के छोड़ देते हैं। ये टमाटर ये टमाटर भी अच्छे से गल गई हैं और तेल भी साइड, कढ़ाई के साइड साइड में आ गया है। अब हम इसमें डालेंगे मटर। वैसे फ्रोजन मटर है, इन्हें पकने में ज़्यादा टाइम तो नहीं लगता है, पर ये है मशरूम
अच्छा तो ये बन गई मटर mushroom paneer।
with paneer, matar mushroom with paneer.
Yummy yummy.
मेरी फेवरेट सब्ज़ी थी मटर मशरूम। अब मैं बहुत ज़्यादा खाती थी शादी से पहले, क्योंकि मैं शादी से पहले नॉन वेज तो खाती नहीं थी, तो मैं यही खाती थी। कैमरा कितना हिला रहे हो? सॉरी गाइस, थोड़ा कैमरा हिल रहा होगा क्योंकि कैमरा मैन है जो वो मूंगफली खाने में बिज़ी है, तो वो एक हाथ से मूंगफली खा रहे हैं और एक हाथ से मेरा वीडियो शूट कर रहे हैं। अब ये थोड़ा भूनने के बाद इसमें हल्का सा पानी डालेंगे। दो मिनट इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं। जैसे ये मैंने दो मिनट भून दिए मसाले, अब मैं इसमें डालूँगी गर्म पानी। मुझे पता है कितना डालना है, आप भी बना लेते। मुझे कोई बीच में टोके वो बिल्कुल पसंद नहीं है।
अच्छा और ठीक।
अब ये इसमें मैंने पानी डाल के अब मैं ढक्कन डाल के छोड़ दूँगी। अब जब ये थोड़ी देर में पाँच से सात मिनट में जब मशरूम गल जाएँगे, फिर उसके बाद पनीर डाल के दो मिनट बॉईल दूँगी, क्योंकि मैं पनीर अभी डाल दूँगी तो वो जब ये बहुत ज़्यादा पनीर पकाते हैं तो उसके बाद वो ऐसा हो जाता है चुई मतलब खिंचता है।
च्युइंगम टाइप में।
हाँ तो इसलिए जब
चुई चा चुई नहीं च्युइंगम।
अब चलो बन जाती है, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। हम्म, ये सब्ज़ी बन गई थी, मैं वीडियो लेना भूल गई बनाने के बाद, क्योंकि दोनों बच्चे आज सात बजे ही सो गए। फिर उनको वो सोए तो फिर उनको नाइट ड्रेस वगैरह पहनाई, नींद में ही उनको चेंज वेंज करवाया। ये मेरी रोटियाँ भी बननी शुरू हो गई है, मैंने मम्मी को दे भी दिया है। अब ये पति की प्लेट सज गई देते हैं और पूछते हैं कैसा बना लो यार। जल्दी खाओ, मेरी रोटियाँ भी जल रही हैं। चलो जब तक ये
हेलो दोस्तों कैसे हैं?
ज़रा जब तक ये एक बाइट टेस्ट करते हैं तब तक मैं अपनी रोटी देख के आ जाती हूँ।
आज लेट से आए
देखो सही टाइम पे आ गई मैं, नहीं तो मेरी रोटी जल जाती। मैं इनको रोटी भी देती हूँ। कर लिया टेस्ट,
हाँ यार मैंने तो एक रोटी खा ली अभी।
कैसे हो रही है?
मस्त टेस्ट आ रहा है। और रोटी से खतरनाक ऐसे टेस्ट आ रहा है।
हम्म, सब्जी कमी है। हाँ
मस्त।
रोटी के साथ अच्छी नहीं हो रही है सब्जी।
रोटी के साथ भी हो रही है और वैसे भी खाने में और ज़्यादा टेस्ट आ रहा है।
एक इसको शांति नहीं है, ये अपने बिस्तर में नहीं रहता है।
और काटने के लिए आ रहे हैं।
चलो गाइस अब मैं रोटी बना देती हूँ।